Hello everyone, welcome to OOkul India के सबसे अफोर्डेबल लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। 27 अगस्त 2024 ट्यूसडे यानी मंगलवार का दिन और इंडियन एक्सप्रेस न्यूज़ एनालिसिस की आईना सीरीज़ लेकर मैं शांतनु सनवाल एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज के न्यूज़पेपर पर चलें उससे पहले आप लोगों के लिए ये जानकारी जो मैंने आपको कल भी दी थी कि हम लोग सी सेट का एक लाइव क्लासेस का एक बैच जो है वो स्टार्ट कर रहे हैं यूपीएससी प्रीलिम्स 2025 के लिए, जिसमें हम लोग क्वांट, रीजनिंग और रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन तीनों ही चीज़ें कवर करेंगे और कंसेप्चुअल क्लैरिटी के ऊपर फोकस रहेगा। पीवाईक्यूज़ का डिस्कशन यहाँ पर किया जाएगा, प्रैक्टिस क्वेश्चंस आप लोगों को टॉपिक वाइज जो है वो दिए जाएंगे, डाउट सॉल्विंग सेशंस रहेंगे और टेलीग्राम ग्रुप बनाया जाएगा एक, जो भी स्टूडेंट्स इस कोर्स को ज्वाइन करेंगे और उनके लिए मेंटरशिप जो है वो वहाँ से प्रोवाइड की जाएगी। तो 7 सितंबर से हमारा ये बैच जो है वो शुरू होने वाला है और इसका जो प्राइस है वो सिर्फ रखा गया है ट्रिपल नाइन, ठीक है, ये ऑफ़र प्राइस है ट्रिपल नाइन रुपीज़ का और फिफ-, फर्स्ट फिफ्टी स्टूडेंट्स जो हैं वो इस प्राइस पर इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। और मैं चाहूँगा कि जल्द से जल्द आप लोग जो है इस बैच को ज़रूर ज्वाइन करें अगर आप लोग सी सेट पढ़ना चाहते हैं तो, ठीक है। कल भी मैंने आपको बताया था कि लाइव क्लासेस जो हैं वो मंडे टू फ्राइडे रहेंगी दिन में 3 से 5 और रिकॉर्डेड क्लासेस जो हैं वो आपको मिल जाएंगी, है ना। जो लोग लाइव नहीं देख सकते हैं या जो लोग बाद में वीडियो को दोबारा देखना चाहें तो उनके लिए रिकॉर्डेड क्लासेस भी प्रोवाइड की जाएंगी, ठीक है। बाकी डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, उस लिंक पर आप क्लिक करें, वहाँ से आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी और साथ ही साथ आप वहीं से एनरोल भी कर सकते हैं उस लिंक के थ्रू। और अगर आपको कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, तो यहाँ पर जो ये नंबर दिया गया व्हाट्सएप का nine one five zero double four triple nine zero, इस नंबर पर आप कांटेक्ट कर लीजिएगा, आपके जो भी और डाउट्स हैं वो भी सॉल्व कर दिए जाएंगे, ठीक है। और बाकी मैं आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक बार फिर से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि जो भी लोग इन सेशंस को यूट्यूब पर देख रहे हैं और आपको अगर ये सेशंस हेल्पफुल लग रहे हैं तो प्लीज़ इस क्यू आर कोड और इस यू पी आई I D का इस्तेमाल करके सभी लोग कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूशन ज़रूर करें, ठीक है। और ये मैं आपको बता दूं, मैं बड़े ईमानदारी से चलने वाला और ईमानदारी से काम करने वाला आदमी हूँ। इस महीने आप लोगों का कंट्रीब्यूशन ऑलमोस्ट निल है, ठीक है। I don't know why, ये बात मैं बड़े खुल के आप लोगों से कह रहा हूँ। आप लोगों में से किसी को अगर प्रूफ चाहिए होगा तो वो भी मैं आपको दे सकता हूँ, but it is almost nil, ठीक है।
तो ये अच्छी बात नहीं है। ठीक है, मतलब जितना कंट्रीब्यूशन होना चाहिए, जितने लोग इन सेशंस को यूट्यूब पर देखते हैं उसके हिसाब से अगर मैं बात करूँ तो बहुत कम कंट्रीब्यूशन है, और ऐसी स्थिति में इन सेशंस को मैं यूट्यूब पर कंटिन्यू नहीं कर पाऊँगा। ठीक है, भले ही आप लोगों के पास बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हैं, बहुत सारे चैनल्स हैं, आप कहीं से भी चीज़ को कवर कर सकते हैं। ऐसा है नहीं कि मैं नहीं पढ़ाऊँगा तो आप लोगों का कोई नुकसान होगा, वो वो बात नहीं है। ठीक है, ऐसा नहीं है कि करंट अफेयर्स लोगों ने पढ़ना तब शुरू किया है जब से मैंने पढ़ाना शुरू किया है, ऐसा नहीं है। उससे पहले भी लोग पढ़ रहे थे और मैं पढ़ाना बंद कर दूंगा तब भी लोग पढ़ेंगे। बट द इशू इज़ कि मैं इन चीज़ों को कंटिन्यू ऐसे नहीं कर सकता, ये मेरी मजबूरी है। ठीक है, इसीलिए मैं आप लोगों से ये कहता रहा हूँ कि अगर यूट्यूब सपोर्ट नहीं कर रहा है तो एटलीस्ट आप लोग सपोर्ट कीजिए। आप लोग वीडियोस को शेयर भी नहीं करते हैं, बिल्कुल भी शेयर नहीं करता है कोई भी, ये भी मैं आपको गारंटी दे सकता हूँ। मेरे पास सारा डेटा है। ठीक है, आप में से कोई भी हार्डली अगर 400 लोग वीडियो को देख रहे हैं तो हार्डली चार लोग वीडियो शेयर करते हैं, हार्डली चार लोग। ठीक है, हर दिन का लगभग लगभग यही स्थिति है। कंट्रीब्यूशन तो ऑलमोस्ट निल है। ठीक है, यूट्यूब सपोर्ट करता नहीं है, आप लोग करते नहीं हो, तो ठीक है फिर बंद कर देंगे सीरीज़ को बहुत जल्दी, हमें क्या फ़र्क पड़ता है। मतलब हमें फ़र्क पड़ता है, हमें बुरा लगता है कि कुछ लोगों का नुकसान हो सकता है, बट यार एक एक हद तक, एक लिमिट तक ही चीज़ों को जो है वो बियर किया जा सकता है, है ना, उन चीज़ों को संभाला जा सकता है, बट बियॉन्ड अ लिमिट, एक लिमिट के बियॉन्ड जाने के बाद फिर चीज़ें कंट्रोल नहीं होती। बट आप लोगों से मैं बार बार यही कहता हूँ, आप लोगों को क्यों पता नहीं हर दिन ये चीज़ समझानी पड़ती है, है छोटा छोटा अमाउंट अगर आप लोग हर महीने देते रहें और जितने भी लोग यूट्यूब पर देख रहे हैं अगर वो देते रहें तो चीज़ें चल जाएंगी, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। बट अब जब आप लोगों को बात ही नहीं समझ में आनी तो फिर क्या ही बोलना मैंने। ठीक है, जब तक मेरे से चल रहा है मैं चलाऊंगा, जिस दिन नहीं चलेगा मैं कह दूंगा कि कल से क्लास यूट्यूब पर नहीं होगी। ठीक है, चलिए ऐसा करेंगे। मैं रोज़ रोज़ आपको ये आपके सामने रोना नहीं रहूँगा, मैं सीधा सीधा हिसाब है कि मैं कल से यही करूँगा कि जब तक क्लासेस यूट्यूब पर चल सकेंगी मुझसे, मैं कहूँगा कि हम लोग कल से मिले, कल फिर से मिलेंगे। और जिस दिन मुझे लगेगा कि अब ये यूट्यूब पर नहीं चल सकती, उस दिन मैं आपसे कह दूँगा कि कल से हम लोग यूट्यूब पर नहीं मिल रहे हैं। ठीक है, दैट इज़ क्लियर. चलिए फ़िलहाल हम लोग आज के न्यूज़पेपर पर आते हैं और आज के न्यूज़पेपर में फ्रंट पेज पर एज सच कोई बहुत ख़ास खबरें नहीं हैं। ये केरला में जो बेसिकली केरला की फिल्म इंडस्ट्री को लेकर जो सेक्सुअल ये इसके सेक्सुअल हरासमेंट के जो मामले या सेक्सुअल मिसकंडक्ट के जो इश्यूज सामने आ रहे हैं, उसको लेकर यहाँ पर अब केरला की पुलिस ने केस वगैरह फाइल करने शुरू कर दिए हैं। इसके बाद प्रधानमंत्री मोदी ने अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन से डिस्कस किया है, फ़ोन में उनसे बात की है और प्रधानमंत्री मोदी अभी यूक्रेन की यात्रा से लौटे हैं तो वहाँ की बात की है और साथ ही साथ हिंदूज़ के सेफ्टी की बात की है, बांग्लादेश में हिंदुओं की सुरक्षा की बात भी यहाँ पर इनसे की गई है, ठीक है। इसके बाद बात करें तो जम्मू कश्मीर में चुनाव होने हैं और जम्मू कश्मीर में चुनाव को लेकर कांग्रेस और जो नेशनल कॉन्फ्रेंस है, ठीक है, फारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला वाली जो पार्टी है, उनके बीच में एक अलायंस या एक गठबंधन जो है वो बन गया है, ठीक है। इसके बाद बीजेपी ने अपनी एक लिस्ट निकाली थी, उस लिस्ट को जो है वो बाद में वापस ले लिया गया, छोटा कर दिया गया, ठीक है। इस तरीके की चीज़ें जो है वो राजनीति के मंच पर चल रही हैं, पॉलिटिकल अरीना में इस तरीके की खबरें जो है वो चल रही हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बीच के पेजेस में कोई ख़ास न्यूज़ नहीं, सीधे एक्सप्लेन पेज पर आएंगे। वहाँ पर दो तीन आर्टिकल्स हैं जो हमें डिस्कस करने हैं और वही हमारे आज का मुद्दा रहेगा। तो कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस का रिश्ता कैसा रहा है ओवर the years, इस पर जाने की ज़रूरत नहीं है, कम्प्लीटली पॉलिटिकल आर्टिकल है, not important from exam point of view, तो इसको आप पूरी तरीके से स्किप कर सकते हैं। यहाँ पर एक आर्टिकल है जो बात कर रहा है यूनिफाइड लेंडिंग इंटरफेस की, तो इसके बारे में बात करेंगे। एक है वैक्सीन डिराइव्ड पोलियो, इसकी बात करेंगे। और भारत और अमेरिका के बीच में जो दो नए अभी एग्रीमेंट्स हुए हैं, है ना, डिफेंस के सेक्टर में, उनको लेकर बात करेंगे। और थोड़ा सा जो हाल फिलहाल के समय में, यानी कि पिछले आप कह सकते हैं लगभग एक दशक के आसपास में जितने भी एग्रीमेंट्स हुए हैं डिफेंस एग्रीमेंट्स, उनके बारे में भी जिक्र किया जाएगा, ठीक है। चलिए, तो बाकी और कोई आर्टिकल्स आज नहीं है, ये तीन आर्टिकल्स के ऊपर हम लोग एक एक करके डिस्कस करना शुरू करते हैं। तो let's start from this first one, that is unified lending interface. अब ये यूनिफाइड लेंडिंग इंटरफेस क्या है देखो, तो यहाँ पर लिखा गया है कि जो रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई के गवर्नर हैं शक्तिकांता दास, उन्होंने कल के दिन ये कहा है कि एक नेशन वाइड लॉन्च होगा of the unified lending interface which will happen in due course. मतलब आने वाले समय में, आने वाले दिनों में एक राष्ट्रव्यापी स्तर पर, नेशन वाइड स्तर पर जो है यूनिफाइड लेंडिंग इंटरफेस को लॉन्च किया जाएगा। और इससे होगा क्या, will transform the lending space in the country just like UPI और unified payment interface transform the retail payment ecosystem. तो यूनिफाइड लेंडिंग इंटरफेस क्या है? लेंडिंग मतलब L E N D I N G, lending का मतलब है लेंड करना, ठीक है, मतलब उधार देना। जैसे आप बैंक में जाते हैं तो बैंक क्या है, बैंक में आप जाते हैं लोन लेते हैं तो बैंक क्या है, bank is a lending institution, ठीक है। तो उसी तरीके से यूनिफाइड लेंडिंग इंटरफेस बनाने की ये बात कर रहे हैं कि जिससे होगा ये कि जो लेंडिंग स्पेस है, ठीक है, या जो आप कह सकते हैं कि जो लेंडिंग की आ, मतलब उधार देने का जो पूरा का पूरा सिस्टम है वो ट्रांसफॉर्म हो जाएगा। इनका कहना है कि जैसे यूपीआई आने के बाद जो रिटेल पेमेंट इकोसिस्टम है वो जिस तरीके से ट्रांसफॉर्म हुआ था, उसी तरीके से जो लेंडिंग स्पेस है वो भी ट्रांसफॉर्म हो जाएगा ये यूएलआई या यूनिफाइड लेंडिंग इंटरफेस आने के बाद। अब यूएलआई बेसिकली क्या है, देखो आरबीआई ने पिछले साल अगस्त में एक टेक प्लेटफॉर्म स्टार्ट किया था फॉर इनेबलिंग फ्रिक्शनलेस क्रेडिट, है ना, क्रेडिट देने के लिए, और वो भी उसमें ज़्यादा तकलीफ़ें ना हो, फ्रिक्शनलेस पूरा का पूरा सिस्टम हो, तो उसको इनेबल करने के लिए एक टेक प्लेटफॉर्म जो है वो आरबीआई ने पिछले साल शुरू किया था। और शक्तिकांता दास का यहाँ पर यह कहना है कि यही जो प्लेटफॉर्म है, है ना, जो ये टेक प्लेटफॉर्म है, इसी को अब क्या कहा जाएगा, unified lending interface. The initiative is still in the pilot stage, लेकिन अभी ये इनिशिएटिव जो है वो पूरा नहीं हुआ है, अभी भी ये शुरुआती स्टेज में है, तो पायलट स्टेज में ही है, मतलब इसको यूनिवर्सली लॉन्च अभी नहीं किया जाएगा। ULI aims to bring efficiency in the lending process by reducing cost and facilitating quicker disbursement and scalability. तो लेंडिंग प्रोसेस में एफिशिएंसी को लाने की ये बात कर रहे हैं कि यूएलआई का ये एम है कि जो लेंडिंग प्रोसेस है उसमें एफिशिएंसी आएगी। कैसे? कि जो कॉस्ट है, ठीक है, वो कम हो जाएगी, साथ ही साथ क्विकर डिसबर्समेंट, मतलब जो भी लोन्स वगैरह किसी को मिलते हैं तो वो क्विकली मिलेंगे, ठीक है, क्विकर डिसबर्समेंट होगा, तो वो फैसिलिटेट किया जाएगा इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए। और साथ ही साथ स्केलेबिलिटी भी होगी, मतलब ज़्यादा स्तर पर या ज़्यादा आप कह सकते हैं नंबर में जो है वो लेंडिंग वगैरह को सपोर्ट किया जाएगा। अब ये कैसे काम करेगा, तो इसमें लिखा है कि डिजिटल क्रेडिट डिलीवरी के लिए, है ना, डिजिटल अगर कोई लोन लेता है तो उसके लिए जो डेटा रिक्वायर्ड होता है फॉर क्रेडिट अप्रेजल, मतलब क्रेडिट को अप्रूव करने के लिए या लोन को अप्रूव करने के लिए, वो क्या होता है। अब ये डेटा जो है वो अभी करेंटली अलग अलग एंटिटीज़ के पास होता है, मतलब जितना डेटा अगर कोई व्यक्ति डिजिटल रूप से अगर लोन लेना चाहता है, ठीक है, तो उस व्यक्ति को क्रेडिट डिलीवरी या लोन देने के लिए जिस भी तरीके के डेटा की ज़रूरत होती है वो अलग अलग एंटिटीज़ के पास होता है अभी डेटा। जैसे कि देखो, सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट्स के पास होता है, फिर जो अकाउंट एग्रीगेटर्स हैं उनके पास होता है, बैंक्स के पास होता है, क्रेडिट इन्फॉर्मेशन कंपनीज़ के पास होता है, और डिजिटल आइडेंटिटी अथॉरिटीज़। तो ये सारा का सारा डेटा जो है वो अलग अलग एंटिटीज़ के पास होता है।
However, these data sets are in separate systems, creating hindrance in frictionless and timely delivery of rule based lending. तो अब ये सारा का सारा जो सिस्टम, जो डेटा है वो अलग अलग सिस्टम में होता है, तो इसीलिए जो फ्रिक्शनलेस और टाइम बेस्ड या रूल बेस्ड आप कह सकते हैं लेंडिंग है, उसमें क्या होता है, उसमें कुछ हिंड्रेंस या कुछ रुकावटें, बाधाएँ, है ना, इस तरीके के बैरियर्स वगैरह रहते हैं। अब इसी चीज़ को जो है वो यूएलआई चेंज करेगा। कैसे? आरबीआई चीफ का ये कहना है कि that the platform will facilitate a seamless, platform क्या फैसिलिटेट करेगा, a seamless and consent based flow of digital information. ठीक है, सीमलेस, सीमलेस मतलब बिना किसी रुकावट के, और कंसेंट बेस्ड कि मतलब जिसका वो डेटा है उससे कंसेंट लेके, उससे परमिशन लेके वो डेटा जो है डिजिटल इंफॉर्मेशन के फ्लो को फैसिलिटेट करेगा, जिसमें लैंड रिकॉर्ड्स भी शामिल होंगे। ठीक है, और ये सारा का सारा डेटा जो है वो मल्टीपल डेटा सर्विस प्रोवाइडर से लेंडर्स तक पहुंचेगा, क्योंकि जो भी व्यक्ति लोन लेना चाहता है उससे रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है वो लेंडर्स तक पहुंचेगी, उसके बाद ही लेंडर जो है वो लोन डिसबर्स करते हैं। तो इससे होगा क्या कि अब ये सारा का सारा डेटा जो है वो अगर आ, मतलब सीमलेस मूव करेगा या सीमलेस इसकी फ्लो रहेगी, तो इससे होगा ये कि क्रेडिट अप्रेजल का जो टाइमिंग है वो कम हो जाएगा। ठीक है, क्रेडिट अप्रूव होने का या लोन अप्रूव होने का जो टाइम है वो कम हो जाएगा, स्पेशली स्मॉलर और रूरल बोरोवर्स के लिए। ठीक है, जो छोटे उधार लेने वाले हैं या छोटा जो लोन लेने वाले हैं या जो ग्रामीण क्षेत्रों में लोन लेने वाले हैं, उनके लिए ये चीज़ें आसान हो जाएंगी। And allow them to benefit from quick and seamless delivery of credit without the need for extensive documentation. ठीक है, और उनको इस बात का भी फ़ायदा मिलेगा कि डिलीवरी ऑफ क्रेडिट यानी कि उनको जो लोन है वो जल्दी और सीमलेस तरीके से मिल गया और उसमें कोई बहुत ज़्यादा कागजी कार्रवाई या डॉक्यूमेंटेशन की ज़रूरत भी नहीं पड़ी। ठीक है, अब यहाँ पर शक्तिकांता दास का ये भी कहना है कि जो यूएलआई आर्किटेक्चर है इसका एक कॉमन और स्टैंडर्डाइज्ड एपीआईज हैं, that is application programming interface, या फिर ऐसे मैकेनिज्म्स जो इनेबल करते हैं कि दो सॉफ्टवेयर कंपोनेंट्स आपस में एक दूसरे से कम्युनिकेट कर सकें, design to ensure digital access to information from diverse sources. ठीक है, ताकि वही है कि जो डाइवर्स सोर्सेज हैं, जो अलग अलग सोर्सेज हैं, उनसे जो इन्फॉर्मेशन है उसको डिजिटली एक्सेस किया जा सके। ठीक है, तो इसलिए इसमें बताया गया है कि इसका जो आर्किटेक्चर है वो ऐसा डिज़ाइन किया गया है कि कॉमन और स्टैंडर्डाइज्ड एपीआईज हैं उसमें। ठीक है, कि जिसके थ्रू एक दूसरे सॉफ्टवेयर आपस में जो सॉफ्टवेयर्स हैं वो एक दूसरे से कम्युनिकेट करके डेटा एक्सेस कर सकते हैं। ठीक है, समझ गए बात यहाँ तक।
इसके बाद आगे लिखा है कि why is this development significant, कि अब ये जो डेवलपमेंट हो रहा है ये क्यों इम्पोर्टेंट है, क्यों सिग्निफिकेंट है। तो हाल ही के सालों में India has embraced the concept of digital public infrastructure. ठीक है, भारत ने पिछले कुछ सालों में ये डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर का कंसेप्ट लेके आए हैं, जो एनकरेज करता है बैंक्स, एनबीएफसीज, फिनटेक कंपनीज और स्टार्टअप्स को to create and provide innovative solutions in payments, credit and other facility financial activities. है ना, ये जो डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर सरकार लेके आई है कंसेप्ट, उसके बाद वो बेसिकली बैंक्स को, एनबीएफसीज को या जो फिनटेक कंपनीज हैं उनको या स्टार्टअप्स को एनकरेज करता है कि वो इस तरीके के इनोवेटिव सॉल्यूशंस बनाएं पेमेंट्स के लिए, है ना, क्रेडिट्स के लिए और बाकी फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ के लिए। अब यूएलआई जो है वो इसी पूरी की पूरी प्रोसेस में एक मेजर माइलस्टोन साबित होगा। अब जो ये नई ट्रिनिटी बनेगी, दैट इज़ जैम, यूपीआई और यूएलआई की, will be a revolutionary step forward in India's digital infrastructure journey. Bharat की जो डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर की जर्नी है उसमें ये एक क्रांतिकारी कदम जो है वो साबित होगा। क्या? जैम, यूपीआई और यूएलआई का जो मतलब क्या कहेंगे इसको, त्रिवेणी कह सकते हैं, है ना, ट्रिनिटी का मतलब वही हुआ। अब जैम का मतलब आपको पता है, जनधन, आधार और मोबाइल, है ना, ये बेसिकली वो टूल है जिसका इस्तेमाल सरकार करती है किस लिए, बेनिफिशरीज या लाभार्थियों के जो बैंक अकाउंट है उनमें डायरेक्ट कैश बेनिफिट्स ट्रांसफ़र करने के लिए, है ना। इसके बाद यूपीआई, यूपीआई जिसको एनपीसीआई या national payments corporation of India ने लॉन्च किया 2016 में, ये अलाउ करता है इंडिविजुअल्स को कि वो मल्टीपल बैंक अकाउंट्स एक सिंगल मोबाइल एप्लीकेशन के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं और कई सारे जो बैंकिंग फीचर्स हैं वो एक ही जगह पर यूज़र को मिल जाते हैं। It has played a pivotal role in the growth of retail digital payments in India, है ना। भारत में जो रिटेल डिजिटल पेमेंट्स बढ़े हैं उसमें इसका बहुत बड़ा रोल है। किसका? यूपीआई का, which is launch by NPCI, और has emerged as a robust, cost effective and portable retail payment system which is attracting global interest today. और ये एक रोबस्ट, कॉस्ट इफेक्टिव और पोर्टेबल रिटेल पेमेंट सिस्टम बन गया है और इसमें ग्लोबल इंटरेस्ट भी आज की डेट में दिख रहा है, मतलब बाकी लोग या बाकी देश जो हैं वो भी इसमें इंटरेस्ट दिखा रहे हैं यूपीआई में, है ना। तो यूपीआई और जैम तो है ही है, उसके साथ साथ यूएलआई भी आ जाएगा। तो इससे कहा जा रहा है कि ये भारत के जो डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर की जर्नी है उसमें क्या करेगा, एक क्रांतिकारी कदम जो है वो साबित होगा, एक रिवॉल्यूशनरी स्टेप साबित होगा। ठीक है, समझ गए बात। चलो इसके बाद अगले आर्टिकल पर आए।
तो ये वाला आर्टिकल तो आपका बेसिकली इकोनॉमी से रिलेटेड हो गया, है ना। इसके बाद ये वाला आर्टिकल कह रहा है what is vaccine derived polio and how to prevent it. Vaccine derived polio का मतलब है वैक्सीन से होने वाली पोलियो। अब ये क्या चीज़ है और इससे कैसे बचा जा सकता है? तो देखो, हाल ही का एक मामला है, एक दो साल का बच्चा मेघालय के वेस्ट गारो हिल डिस्ट्रिक्ट से, उसमें वहाँ से ये रिपोर्ट आई है कि उस बच्चे में पॉजिटिव वो पाया गया है फॉर पोलियो। पोलियो एक ऐसी बीमारी है जो बहुत ज़्यादा इन्फेक्शियस है, डिबिलिएटिंग है। डिबिलिएटिंग का मतलब है कि इसमें बहुत ज़्यादा वीकनेस, कमज़ोरी आ जाती है और पॉसिबली फेटल वायरस डिजीज़ है, ठीक है। फेटल मतलब इससे जान भी चली जाती है। ये पहले कई सारे लोगों को जो है वो प्रभावित करता था और आज की डेट में ये सिर्फ इतिहास की किताबों में ही देखने को मिलता है कि पहले इस तरीके का पोलियो वगैरह होता था, क्योंकि एक बहुत इफ़ेक्टिव वैक्सीन इसको, इसके अगेंस्ट लेके मतलब आई लाई गई और उसने काफ़ी अच्छा काम किया, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पर यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री के जो ऑफिशियल्स हैं उनका कहना है कि यहाँ पर ये जो केस आया है मेघालय में इस बच्चे का, ये वैक्सीन डिराइव्ड का केस है। वैक्सीन डिराइव्ड ये पोलियो है और ये भारत का जो पोलियो फ्री स्टेटस है उसको किसी भी तरीके से जियोपार्डाइज या ख़तरे में नहीं डालता, क्योंकि India is already declared a polio free country, ठीक है। भारत जो है वो पोलियो फ्री ऑलरेडी डिक्लेयर किया जा चुका है। तो यहाँ पर बेसिकली जो ये केस आ रहा है, ठीक है, और इस तरीके के कुछ केसेस और भी आए हैं रिसेंट टाइम्स में, वो आगे देखेंगे। तो ये बेसिकली उसकी वजह से हुआ है, वैक्सीन की वजह से हुआ है। और ऐसा अगर हो भी रहा है तो ये भारत का जो पोलियो फ्री स्टेटस है उसको किसी भी तरीके से खतरे में नहीं डालता, जियोपार्डाइज नहीं करता है, ठीक है। अब देखो वैक्सीन डिराइव्ड पोलियो इन्फेक्शन क्या होता है। देखो vaccine derived polio virus is a strain related to the weakened version of the live polio virus contained in the oral polio vaccine, ठीक है। जो ओरल पोलियो वैक्सीन दी जाती है, है ना, वो दो बूंद जिंदगी की जो दी जाती है, उसमें होता क्या है, उसमें लाइव पोलियो वायरस होता है, ठीक है। इस तरीके की जो भी वैक्सीन होती है उनमें वही होता है। जैसे अभी आपने कोविड की वैक्सीन लगवाई होगी, है ना, तो कोविड की वैक्सीन में भी वही होता है, उसमें भी लाइव वायरस होता है, उसका वीकेंड फॉर्म होता है, वो आपके शरीर में डाला जाता है ताकि आपके शरीर के अंदर की जो एंटीबॉडीज़ हैं वो उसको पहचानें और उसके अगेंस्ट फाइट करना शुरू करें। तो इसमें भी यही था कि जो ओरल पोलियो वैक्सीन है उसमें पोलियो वायरस का के लाइव पोलियो वायरस का वीकेंड वर्जन था, ठीक है। अब पोलियो ड्रॉप्स जो हैं वो काफ़ी हद तक बाय एंड लार्ज बहुत ज़्यादा सेफ़ हैं और इसी की वजह से जो है वो पोलियो का इन्फेक्शन ज़्यादातर देशों में ख़त्म हो पाया है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि बहुत ही रेयर ओकेजन में, ठीक है, कभी-कभी क्या होता है कि इसकी वजह से डिजीज़ जो है वो ट्रिगर भी हो जाती है ऐसे बच्चों में, खासकर जिनका इम्यून सिस्टम बहुत कमज़ोर होता है, ठीक है, जिनका इम्यून सिस्टम या जिनकी जो प्रतिरोधक क्षमता है अगर वो बहुत कमज़ोर होती है किसी बच्चे की, तो उसको अगर इस तरीके का वैक्सीन दिया जाता है, क्योंकि उस वैक्सीन में मैंने बताया कि लाइव पोलियो वायरस का वीकेंड वर्जन, कमज़ोर वर्जन है, और ऐसे अगर किसी बच्चे को वो दिया गया जिसका इम्यून सिस्टम बहुत कमज़ोर है, तो उसके केस में उसको वो वायरस हो भी सकता है, उसको वो पोलियो हो भी सकता है उसकी वजह से, ठीक है। तो यही बेसिकली वैक्सीन डिराइव्ड पोलियो है कि वैक्सीन की वजह से हो गया। और OPV can lead to vaccine derived infections in one of the two ways. OPV यानी कि जो ओरल पोलियो वैक्सीन है, इससे वैक्सीन डिराइव्ड इन्फेक्शन हो सकता है। दो तरीके हैं, तो दो में से एक यहाँ पर, मतलब दो में से किसी एक तरीके से हो सकता है। अब ये दोनों तरीके इन्होंने यहाँ पर बताए हैं कि कुछ केसेस में ऐसा हो सकता है जो वीकेंड वायरस है, ठीक है, जो वीकेंड वायरस है किसमें, वैक्सीन में, can continue circulating from child to child, वो एक बच्चे से दूसरे बच्चे में सर्कुलेट हो सकता है, gaining back its ability to transmit quickly. और जब वो एक बच्चे से दूसरे बच्चे में ट्रांसमिट हो रहा है या सर्कुलेट हो रहा है, तो उसमें जो वायरस है, क्योंकि वो पहले तो वीकेंड वर्जन में था, लेकिन हो सकता है कि वो अपनी एबिलिटी को रीगेन कर ले वायरस और ट्रांसमिट कर जाए quickly, and then cause severe infection every time it spreads. और उसके बाद वो जितनी बार भी फैले उससे सीरियस इन्फेक्शन हो सकता है, ठीक है। तो एक तो ये तरीका है कि जिससे वो फैल सकता है, मतलब जिसकी वजह से vaccine derived virus, vaccine derived हो सकती है इन्फेक्शन। और दूसरा ये है कि the vaccine, the virus in the vaccine can also cause chronic infection in children with weakened immune systems. ठीक है कि जो बच्चे जिनका इम्यून सिस्टम बहुत कमज़ोर है उनमें क्रोनिक इन्फेक्शन हो सकता है, मतलब बहुत लंबे समय का इन्फेक्शन हो सकता है, replicating in their gut for years and slowly gaining its ability to cause severe infection. ठीक है, तो उस बच्चे के पेट में वो जो वायरस है वो धीमे धीमे, ठीक है, कई सालों तक जो है वो रेप्लिकेट करेगा, उसकी एबिलिटी बढ़ जाएगी और उसके बाद फिर वो भयानक इन्फेक्शन कर सकता है, ठीक है। और यही माना जा रहा है कि यही वो केस है, मतलब जो मेघालय के बच्चे का केस है वो यही वाला केस बताया जा रहा है, ठीक है, कि वो ऐसा ही है। And it is easier to control further spread of such vaccine derived variants because the other children in the area are likely fully immunized. अब ये जो इस तरीके का वैक्सीन डिराइव्ड वेरिएंट्स की वजह से जो इन्फेक्शन हो रहा है, इसका फर्दर स्प्रेड को रोकना आसान है, इसको कंट्रोल करना आसान है। क्यों? क्योंकि उस एरिया के बाकी बच्चे जो हैं वो ऑलरेडी उनको वैक्सीन वगैरह मिल गई होगी पहले ही, है ना, तो इसलिए उसको कंट्रोल करना आसान है। और यहाँ पर यह लिखा गया है कि one in every one lakh fifty thousand children given the OPV in India is infected by it. ठीक है कि भारत में हर डेढ़ लाख बच्चे को, हर डेढ़ लाख बच्चे को जो ओपीवी दिया जाता है, ओरल पोलियो वैक्सीन जो दिया जाता है वो पोलियो ड्रॉप्स के थ्रू, उसमें से सिर्फ एक बच्चा जो है उसमें इस तरीके का वैक्सीन डिराइव्ड पोलियो देखने को मिलता है। साथ ही साथ इसमें यह भी लिखा गया है कि even if children in an area where such a case is reported are completely vaccinated, health cares health health workers have to immunize them once again as a preventive measure. ठीक है, मतलब पहले तो उन्होंने कहा कि चांसेस वैसे कम है कि बाकी लोगों में या बाकी बच्चों में फैलेगा क्योंकि उनको ऑलरेडी पहले से ही वैक्सीन दिया होगा, लेकिन यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि दिया गया उन बच्चों को वो अलग बात है, बट फिर भी एक बार और ज़्यादा बेटर इंश्योर करने के लिए कि उन बच्चों में ये वायरस ना फैले, उनको एक बार फिर से वैक्सीन दिया जाना चाहिए। अब इसके बाद वही है कि have vaccine derived cases, polio cases been detected in India. तो क्या इस तरह के केसेस इंडिया में डिटेक्ट पहले भी हुए हैं? तो भारत जो है वो polio free polio free declare कर दिया गया था 2014 में। ठीक है, after successfully preventing any wild polio, that is the infection caused by naturally occurring version of the virus infection for three years. यानी कि वाइल्ड पोलियो के केसेस अगर तीन साल तक नहीं आते हैं तो फिर किसी भी देश को पोलियो फ्री घोषित कर दिया जाता है। और इसी तरीके से भारत को भी पोलियो फ्री घोषित कर दिया गया 2014 में। ठीक है, वाइल्ड पोलियो का मतलब क्या होता है कि जो नेचुरली अकरिंग वर्जन है वायरस का, अगर उसकी वजह से कोई इन्फेक्शन हो रहा है तो ठीक है, ऐसे ये वैक्सीन दिया उसकी वजह से हुआ वो नहीं, नेचुरली अकरिंग अगर वायरस है उससे अगर इन्फेक्शन हो रहा है तो उसको कहा जाएगा वाइल्ड पोलियो। और अगर इस तरीके के वाइल्ड पोलियो के केसेस लगातार तीन साल तक नहीं आते हैं तो फिर किसी भी देश को घोषित कर दिया जाता है, डिक्लेयर कर दिया जाता है पोलियो फ्री, और इंडिया को भी किया गया 2014 में। हालांकि जो वैक्सीन डिराइव्ड पोलियो के केसेस हैं ये रिपोर्ट होते रहे। यहाँ पर बताया गया है कि 2013 में एक 11 महीने का बच्चा था, immunodeficient child from Maharashtra Beed district, वो इस वैक्सीन डिराइव्ड पोलियो की वजह से उसकी डेथ हो गई। और मोस्ट रिसेंटली जो अभी एक मेघालय का केस आया है उससे पहले ऐसा ही एक केस केरला में भी आया था पिछले महीने। These cases do not affect India's polio free status, only the detection of wild polio virus will change that. ठीक है, लेकिन इस तरीके के मैंने बताया कि आपको इस तरीके के जो केसेस आ रहे हैं वैक्सीन डिराइव्ड वायरस वाले, इससे भारत का जो पोलियो फ्री स्टेटस है उसके ऊपर कोई असर नहीं पड़ता। लेकिन हाँ, अगर वाइल्ड पोलियो इन्फेक्शन होता है, ठीक है, कि अगर नेचुरली अकरिंग वायरस की वजह से अगर कोई केस आता है तो फिर उसकी वजह से भारत का पोलियो फ्री स्टेटस वापस लिया जा सकता है। अब how can such cases be prevented, अब इस तरीके के केसेस को कैसे रोका जा सकता है? देखो, जो ओपीवी है, ओरल पोलियो वैक्सीन, वो एक्सट्रीमली इफेक्टिव है in preventing the spread of polio virus from one individual to another, कि एक बच्चे से दूसरे बच्चे में वो वायरस ना फैले, उसको रोकने में वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। The ease of administering the oral drops led to the OPV becoming the mainstay of the global polio eradication program. और इसको देना भी आसान है, है ना, एडमिनिस्टर करना भी आसान है, मुंह खोल के दो ड्रॉप उसमें डालनी है। इसी की वजह से जो ग्लोबल पोलियो इरेडिकेशन प्रोग्राम्स हैं उसमें इसी का यूज़ किया गया। एंड लेकिन इसका एक ड्रॉबैक है, ठीक है, एक कमी या एक ड्रॉबैक ये है कि रेयर केसेस में it can only it can not only trigger the infection but can also lead to its spread to others. Rare cases में जैसे अभी मैंने आपको बताया कि इससे इन्फेक्शन हो भी सकता है, ठीक है, वही वैक्सीन डिराइव्ड पोलियो वाला, और वो तो हो ही सकता है, उसके साथ साथ ये it can also lead to its spread to others, ये बाकियों में फैल भी सकता है, ये इसका एक ड्रॉबैक है, ठीक है। अब कुछ एक्सपर्ट्स ने ये रिकमेंड किया है कि ओरल पोलियो वैक्सीन देने की बजाय आईपीवी में स्विच कर लिया जाए। आईपीवी का मतलब है इंजेक्टेबल पोलियो वैक्सीन, कि इंजेक्शन के थ्रू उसको दिया जाए। लेकिन इसके भी ड्रॉबैक्स हैं। आईपीवी के लिए सबसे बड़ी एक तो ड्रॉबैक ये है कि उसमें उसको एडमिनिस्टर करने के लिए आपको ट्रेंड पर्सनल चाहिए, ठीक है, क्योंकि हर कोई आदमी इंजेक्शन नहीं लगा सकता, है ना। वो घर घर जाके भी जैसे आपने देखा है कि लोग पोलियो की ड्रॉप्स पिलाते हैं, तो वो तो आसान है, ठीक है, दो ड्रॉप मुंह में डालनी है, दैट इज़ ईजी, बट वे अगर इंजेक्शन लगाना होगा तो फिर उसके लिए ट्रेंड पर्सनल चाहिए, तो इससे इम्यूनाइजेशन रेट जो है वो उसके ऊपर एडवर्स इम्पैक्ट पड़ सकता है, वो कम हो सकता है। और साथ ही साथ it can also not prevent the spread of the infection from one person to the other, और ये भी जो है वो एक पर्सन से दूसरे पर्सन में इन्फेक्शन के स्प्रेड को रोक नहीं सकता, ये भी इसका इशू है। To further to prevent further outbreaks high levels of immunization must be maintain, और फर्दर आउटब्रेक्स को रोकने के लिए इम्यूनाइजेशन का जो लेवल है वो ज़्यादा होना चाहिए। Moreover, the IPV can only extend the protection to the immunized individuals, and since it does not contain any live virus, there is no possibility of vaccine derived polio. लेकिन इसमें यह है कि आईपीवी जो है इसमें कोई लाइव वायरस वाला सिस्टम नहीं होता जो ओपीवी में होता है, इसमें नहीं होता। तो इसकी वजह से वैक्सीन डिराइव्ड पोलियो इससे नहीं हो सकता, आईपीवी से जो इंजेक्शन वाला है उससे, ठीक है। अब कुछ देश जैसे कि अमेरिका, ये ऑलरेडी कम्प्लीटली स्विच कर गए हैं आईपीवी में। इंडिया जो है वो अभी भी दोनों चीज़ें यूज़ कर रहा है, आईपीवी भी और ओपीवी भी। आईपीवी बेसिकली बच्चों को जब रूटीन इम्यूनाइजेशन होता है, जब बच्चों को टीके वगैरह लगते हैं, तो उस रूटीन इम्यूनाइजेशन के दौरान बच्चों को वो दिया जाता है। और ओरल पोलियो वैक्सीन जो है वो बच्चों को दिया जाता है पाँच साल तक के बच्चों को, जैसे पल्स पोलियो डेज़ होते हैं, या आपने देखा होगा कि पल्स पोलियो डेज़ के बाद भी आपके घरों में कुछ महिलाएँ वगैरह आती हैं, ठीक है, मतलब उनको ये काम सौंपा जाता है कि आप जाइए और पता कीजिए कि जिस घर में भी छोटा बच्चा है उसको पोलियो ड्रॉप पिलाई जाए। तो ये सारी चीज़ें होती है, ठीक है। तो आई होप आप बात समझ गए क्या क्या चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं और जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं वो भी आप समझ गए होंगे। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ें। इसके बाद हम लोग अगले आर्टिकल पर आते हैं। ये वही अमेरिका और भारत के बीच में जो एग्रीमेंट्स हुए हैं उसको लेकर बात करेंगे और किस तरीके से हाल फिलहाल के समय में भारत और अमेरिका के बीच में जो डिफेंस टाइज हैं, जो डिफेंस हमारे रक्षा संबंध हैं, वो कैसे बढ़े हैं, उनकी थोड़ा सा इतिहास को हम लोग देखेंगे। तो देखिए, भारत और अमेरिका ने यहाँ पर दो एग्रीमेंट्स अभी साइन किए हैं। One is security of supply arrangements, that is SOSA, and memorandum of agreement regarding the assignment of liaison officers. ठीक है, ये बेसिकली जो बायलैटरल मिलिट्री एग्रीमेंट्स हैं जिसने भारत और अमेरिका के बीच में सिक्योरिटी और डिफेंस कोऑपरेशन को, रक्षा और सुरक्षा के जो सहयोग है उसको बढ़ाया है पिछले एक दशक में। ये उसी का, उसी सीरीज़ में एक लेटेस्ट एग्रीमेंट्स यहाँ पर हुए हैं। अब यहाँ पर दोनों देशों ने एग्री किया है to advance priority co production projects. ठीक है, कि जो को प्रोडक्शन प्रोजेक्ट्स हैं, मतलब जो साथ मिलके बनाने वाले प्रोजेक्ट्स हैं, उसको प्रायोरिटी पर रखा जाएगा, जैसे कि जेट इंजन्स बनाने की बात है, unmanned platforms, munitions, ground mobility system, और ये सारी चीज़ें 2023 का जो यूएस इंडिया रोड मैप है फॉर डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉपरेशन उसके थ्रू होगा। अब ये दो नए एग्रीमेंट्स के बारे में वैसे हम लोग पहले भी डिस्कस कर चुके हैं अभी दो तीन दिन पहले, बट फिर से एक बार यहाँ पर देख लेते हैं। तो सोसा के अंतर्गत भारत और अमेरिका जो है वो एक दूसरे को रेसिप्रोकल प्रायोरिटी सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे for goods and services that promote national defence. ठीक है, ऐसे गुड्स एंड सर्विसेज जो नेशनल डिफेंस को प्रमोट करते हैं उनके लिए प्रायोरिटी सपोर्ट दोनों देश एक दूसरे को देंगे। It will enable both countries to acquire the industrial resources They need from one another to resolve unanticipated supply chain disruptions to meet national security needs. यानी कि अगर कभी कोई सप्लाई चेन डिसरप्शन होता है है ना, तो वो भी प्रभावित नहीं करेगा और दोनों देश जो हैं वो एक दूसरे की जो नेशनल सिक्योरिटी ज़रूरतें हैं उनको पूरा करने के लिए इस तरीके की चीज़ें एक दूसरे को प्रोवाइड करेंगे। भारत जो है वो अमेरिका का अट्ठारहवां सोसा पार्टनर है, ये भी मैंने आपको बताया था। और यहाँ पर हालांकि उन कंट्रीज़ के नाम नहीं दिए गए हैं जो बाकी सोसा मेंबर्स हैं, बट अभी जो हमने दो तीन दिन पहले आर्टिकल डिस्कस किया था वहाँ पर ये था। सोसा हालांकि जो है वो अमेरिका का जो डीओडी है, that is department of defence, उसके अनुसार are an important mechanism to strength interoperability with US defence trade partners. It is legally non binding. Important point ये है कि ये लीगली बाइंडिंग नहीं है, ठीक है। जो डीओडी है has been working to conclude another agreement with India. तो डीओडी जो है वो ये चाहता है, वहाँ का डिफेंस डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस, कि भारत के साथ एक और एग्रीमेंट जो है वो किया जाए, that is reciprocal defence procurement agreement, जो बाइंडिंग है, विच इज़ लीगली बाइंडिंग, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। और जो आरडीपी एग्रीमेंट्स हैं, they are intended to promote rationalisation, standardisation, interchangeability and interoperability of conventional defence equipment with US allies and other friendly governments. और यूएस ने जो है अभी तक इस तरीके के आरडीपी एग्रीमेंट्स 28 देशों के साथ जो है वो शेयर किए हैं, ठीक। अच्छा, एमओयू ऑन लाइजन ऑफिसर्स, ये दूसरा एग्रीमेंट है। तो memorandum of agreement regarding the assignment of liaison officers is a progression on a decision taken earlier to increase information sharing. Bharat और अमेरिका के बीच में इंफॉर्मेशन शेयरिंग को बढ़ाने के लिए ये फैसला लिया गया है। और इसमें इंडियन आर्म्ड फोर्स के जो ऑफिसर्स हैं वो स्ट्रेटेजिक यूएस कमांड्स में उनको डिप्लॉय किया जाएगा, उनको पोस्ट किया जाएगा। भारत जो है वो पहला लाइजन ऑफिसर पोस्ट करेगा to the US special operation command headquarters in Florida, ठीक है। अब कोऑपरेशन माइलस्टोन्स की अगर हम बात करें दोनों देशों के बीच में, तो vision for bilateral defence cooperation ये शुरू हुआ था भारत और अमेरिका के बीच में सितंबर 2013 के joint US India defence declaration on defence cooperation के थ्रू, और उसके बाद 2015 में framework for US India defence relation इसके थ्रू, जिसमें दोनों देशों ने कमिट किया था कि वो इस सेक्टर में, डिफेंस के सेक्टर में एक दूसरे का कोऑपरेशन या सहयोग जो है वो बढ़े बढ़ाएंगे। इसके बाद 2023 में एक रोड मैप आता है, the road map for defence industrial cooperation released last year envision the conclusion of, उसमें यही था कि सोसा और आरडीपी एग्रीमेंट जो है वो किए जाएंगे। आज सोसा तो हो गया है, आने वाले समय में उम्मीद करते हैं कि आरडीपी भी हो जाएगा।
The US endorsed the integration of Indian defence industry into global supply chains and extended support to India to develop naval and maritime infrastructure to create an Indo-Pacific regional hub for ship and aircraft repair and maintenance. ठीक है, अमेरिका ये चाहता था कि भारत की जो डिफेंस इंडस्ट्री है उसको ग्लोबल सप्लाई चेन में उसके साथ इंटीग्रेट किया जाए और भारत को सपोर्ट किया ताकि भारत जो है वो नेवल और मैरीटाइम इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर सके, ताकि एक इंडो पैसिफिक रीजनल हब बन सके भारत और शिप एंड एयरक्राफ्ट रिपेयर और मेंटेनेंस के लिए। प्रायोरिटी एरियाज ऑफ कोऑपरेशन जो इस रोड मैप में आइडेंटिफाई किए गए, that includes intelligence, surveillance and reconnaissance, undersea domain awareness, air combat and support including aero engines, munition systems and mobility. ठीक है, ये इसमें मेन जो एरियाज हैं उनको आइडेंटिफाई किया गया। इसके बाद बात आती है आईसीईटी की। जनवरी 2023 में भारत और अमेरिका का initiative on critical and emerging technologies, इसको डिस्कस किया गया to expand the strategic technology partnership and defence industrial cooperation. ठीक है, स्ट्रेटेजिक टेक्नोलॉजी पार्टनरशिप और डिफेंस इंडस्ट्रियल कोऑपरेशन को बढ़ाने के लिए इस चीज़ के ऊपर चर्चा हुई। दोनों देशों के national security advisers Ajit Doval और जैक सुलिवन, इन्होंने डिस्कस किया opportunities for greater cooperation in critical and emerging technologies की क्रिटिकल और इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज़ में दोनों देशों के बीच में जो कोऑपरेशन है, जो सहयोग है, उसको बढ़ाने की बात की गई और including co development and co production की चीज़ों को साथ मिलके डेवलप किया जाएगा, साथ मिलके प्रोड्यूस किया जाएगा and ways to deepen connectivity across our innovation systems, जो हमारे इनोवेशन सिस्टम्स हैं उसमें भी कनेक्टिविटी को और ज़्यादा गहरा किया जाएगा। इसके बाद आता है इंडस एक्स। जून 2023 में पिछले साल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जो यूएस की ऑफिशियल विजिट थी उसके दौरान वहाँ का जो डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस है और भारत का जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है, इन्होंने मिलके लॉन्च किया India US defence acceleration ecosystem, that is Indus X, which took forward the commitment to build a defence innovation bridge under ICET। की आईसीईटी के अंतर्गत जो डिफेंस इनोवेशन ब्रिज बनाने का कमिटमेंट था ये उसको आगे लेके जाता है। इसके बाद कुछ फाउंडेशनल एग्रीमेंट्स की बात करें तो 2002 में भारत और अमेरिका ने साइन किया था general security on military information agreement, that is GSOMIA, to facilitate sharing of military information. एक दूसरे देश के बीच में मिलिट्री इंफॉर्मेशन शेयर करने के लिए ये साइन किया गया था। 2016 से 2020 के बीच में दोनों देशों ने चार एग्रीमेंट जो है वो और साइन किए। इसकी अगर हम बात करें कि करके तो एक था लेमोआ, ठीक है, that is logistics exchange memorandum of agreement 2016 का। ये एस्टेब्लिश करता है basic terms, conditions and procedures for reciprocal provision of logistic support, supplies and services between the two militaries, कि दोनों देशों की मिलिट्री के बीच में लॉजिस्टिक सपोर्ट, सप्लाईज और सर्विसेज को लेकर जो भी मतलब प्रोसीजर है, जो टर्म्स कंडीशंस हैं, ये वो इस्टेब्लिश करता है। इसके बाद 2018 में साइन किया गया COMCASA, that is communications compatibility and security agreement. ठीक है, ये इंडियन स्पेसिफिक वर्जन था बेसिकली सिसमोआ का, that is communications and information security memorandum of agreement. ये साइन किया गया to secure military communications between the countries. दोनों देशों के बीच के मिलिट्री कम्युनिकेशंस को सिक्योर करने के लिए ये काम किया गया। और इसमें यह था कि एडवांस्ड डिफेंस सिस्टम्स का एक्सेस फैसिलिटेट किया जाएगा और enable India to optimally utilize its existing US origin platforms. Bharat जो है वो अपने यूएस ओरिजिन प्लेटफॉर्म्स को भी एग्जिस्टिंग प्लेटफॉर्म्स को यूटिलाइज कर सकता है। इसके बाद 2020 में साइन किया गया BECA, that is basic exchange and cooperation agreement, aimed to facilitate the sharing of military information including maps, nautical charts and other unclassified imagery and data. ठीक है, कि मिलिट्री इंफॉर्मेशन शेयर करने के लिए जैसे मैप्स हो गए या नॉटिकल चार्ट्स, मतलब जो आपके समुद्र वगैरह के जो चार्ट्स हैं, और बाकी जो अनक्लासिफाइड इमेज और डेटा है उसको शेयर करने के लिए ये साइन किया गया। इसके साथ ही साथ 2019 में industrial security annex to the GSO MIA was signed to facilitate the exchange of classified information between the defence industries of the two countries. Classified information मतलब होती है इस तरीके की इंफॉर्मेशन जो सीक्रेट रखी जाती है, जो पब्लिक डोमेन में नहीं अवेलेबल होती, तो उस तरीके की इंफॉर्मेशन को एक्सचेंज करने के लिए दोनों देशों के डिफेंस इंडस्ट्रीज़ के बीच में ये साइन किया गया। ठीक है, बाकी कुछ और डील्स और सेल्स की अगर हम बात करें तो 2016 में यूएस ने भारत को डेजिग्नेट किया as a major defence partner, और इसी डेजिग्नेशन के बाद 2018 में भारत को एलिवेट किया गया to a strategic trade authorization tier one status, जो भारत को एक लाइसेंस फ्री एक्सेस देता है to a range of military and dual use regulated dual use technologies regulated by the US department of commerce. तो इन चीज़ों का लाइसेंस भारत को मिल जाता है, है ना, लाइसेंस फ्री एक्सेस मिल जाता है कि कुछ रेंज ऑफ मिलिट्री और डुअल यूज़ टेक्नोलॉजीज़ का जो यूएस के डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स द्वारा रेगुलेट की जाती है। इससे पहले 2012 में defence trade and technology initiative agreement जो है वो साइन किए गए to promote industrial cooperation and defence trade between the two countries. ठीक है, दोनों देशों के बीच में इंडस्ट्रियल कोऑपरेशन और डिफेंस ट्रेड को बढ़ावा देने के लिए ये साइन किया गया defence trade and technology initiative. इसके बाद एक memorandum of intent US defence innovation unit DIU और Indian defence innovation organisation that is innovation for defence excellence, ये भी यहाँ पर साइन किया गया, डीआईओ आईडेक्स। इसके बाद जो big ticket Indian military procurements हैं यूएस से, मतलब जो बहुत बड़े अमाउंट के जो प्रोक्योरमेंट्स हैं, जैसे कि M H sixty R Seahawk multi role helicopters, six hour rifles और M triple seven ultra light howitzers, ठीक है, ये भी बेसिकली रिक्वायर वहाँ से मतलब ख़रीदे गए हैं। अच्छा, ये अल्ट्रा लाइट हाउइट्जर बेसिकली जो छोटे एक तरीके से टैंक्स वगैरह होते हैं उस तरीके के हैं, ठीक है, मतलब टैंक्स का ही लाइटर वर्जन। इसके बाद नेगोशिएशन जो है वो अभी चल रहे हैं। को प्रोडक्शन को लेकर अगर हम बात करें तो G E F four one four jet engine Bharat में बनाने के लिए for the L C A M K two fighters और thirty one M K M Q nine B high altitude long endurance U A Vs को ख़रीदने को लेकर नेगोशिएशन चल रहे हैं और G E F four one four engine for L C A Tejas mark one A इसकी डिलीवरीज जो है वो वो भी चल रही हैं, ठीक है। तो ये भारत और अमेरिका के बीच में एक तरीके से आप कह सकते हैं जो डिफेंस रिलेशंस है, ठीक है, जो डिफेंस रिलेशंस है उसको लेकर यहाँ पर चीज़ें दे दी गई हैं। तो अगर डिफेंस रिलेटेड इंडिया और अमेरिका के संबंध में अगर आपसे डिफेंस रिलेटेड कुछ पूछा जाए तो जितनी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर उठा के दी है वो सारी अगर आप उठा के लिख दो तो ढाई सौ नंबर का आपका, मतलब ढाई सौ वर्ड्स का आपका क्वेश्चन भी पूरा हो जाता है और इन्फॉर्मेशन भी यहाँ पर सफिशिएंट है, ठीक है। इन्होंने लगभग लगभग सारी चीज़ें दे दी है, इसीलिए मैंने इस आर्टिकल को कवर किया। अदरवाइज़ ये जो दो नए एग्रीमेंट्स थे इनके बारे में तो हम दो दिन पहले भी डिस्कस कर चुके थे, बट इंपॉर्टेंट पार्ट यहाँ पर जो ये बाकी सारे इनिशिएटिव्स जो हैं, ठीक है, या बाकी सारे जो एग्रीमेंट्स वगैरह किए गए हैं वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। वैसे आपने ये सारी चीज़ें जैसे कि लेमोआ, कोमकासा, बेका ये पहले भी पढ़ी होंगी, बट यहाँ पर पूरा एक साथ कवर हो गया तो उससे ये फ़ायदा है कि इंडिया और अमेरिका डिफेंस रिलेशंस की जब बात होगी तो वहाँ पर आप इस आर्टिकल में से इंफॉर्मेशन को यूज़ करके लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो यही आर्टिकल्स थे जो हमें आज डिस्कस करने थे, तो इसलिए हम लोग फिर सेशन को इतना ही रखते हैं। तो जो लोग आईना मंथली कंपाइल्ड पीडीएफ्स खरीदना चाहते हैं उनके पास ऑप्शन ये है कि अगर आप पर मंथ लेना चाहते हैं तो less than rupees two per day में आपको मिल जाएगी, ओनली एट फिफ्टी नाइन रुपीज़। जुलाई महीने की ऑलरेडी आ चुकी है, जून महीने की भी आई है, इसी तरीके से अपकमिंग मंथ्स में भी आपको मिलती रहेगी। और अगर आप अगले साल मेंस एग्ज़ाम के ऊपर फोकस कर रहे हैं तो आप सोलह महीने की पीडीएफ्स ले सकते हैं ओनली एट सिक्स एट्टी रुपीज़, बारह महीने की पीडीएफ्स ले सकते हैं ओनली एट five hundred and ten rupees, आठ महीने की थ्री फोर्टी फाइव में, चार महीने की वन सेवेंटी फाइव में, ठीक है। और बाकी मंथली तो मैंने आपको बता दिया at less than rupees two per day, that is only at fifty nine rupees. बाकी आप हमारे ऐप को ज़रूर डाउनलोड करें और अगर आपने हमारे किसी भी वीडियो कोर्स में Enroll किया हुआ है तो आप जो है वो वीडियोस को डाउनलोड करके ऑफलाइन भी देख सकते हैं। अच्छा, एक चीज़ मुझे यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान आई, I am going to cover it. कल वाले में मैंने एक किसी का एक वो पढ़ा, रुक जाओ, कमेंट और उसमें ये लिखा था कि कल सर जो हमने वो डिस्कस किया था that is UPS unified pension scheme जो हम लोग डिस्कस कर रहे थे, उसमें एक जो लास्ट वाला पॉइंट था about the lump sum payment वो समझ में नहीं आया था। ठीक है, यूनिफाइड पेंशन स्कीम, नहीं मैं ये चाह रहा हूँ कि मुझे उसका अगर वो मिल जाए, आई थिंक इसमें हो सकता है वो। हाँ देखो ये वाला था ना लास्ट वाला पॉइंट, एक बार इसको कवर कर लेते हैं क्योंकि किसी ने ये कमेंट में पूछा था, मुझे याद आ गया। आई होप आपको दिख रहा है, थोड़ा सा और जूम करने की, ठीक है। अब देखो बाकी तो सारे पॉइंट क्लियर थे, जो ये लास्ट वाला पॉइंट था lump sum payment of lump sum payment at superannuation in addition to gratuity, that is one tenth of monthly emoluments, that is pay and DA as on the date of superannuation for every completed six months of service. ठीक है, अब इसमें देखो क्या पॉइंट है, इसमें लिखा गया है कि जो ये वन टाइम पेमेंट आपको दिया जाएगा, ठीक है, ये लमसम पेमेंट का मतलब ही वही है कि वन टाइम दिया जाएगा। ठीक, अब ये कितना होगा, जो मंथली एमोल्यूमेंट्स होते हैं, मंथली मतलब आपको जो बेसिक पे मिल रही है वो प्लस जो डियरनेस अलाउंस है वो वो मिला के उसका वन टेंथ, ठीक है, उसका एक दसवां भाग as on the date of superannuation for every completed six months of service. अब देखो इसको समझना, सपोज करो सबसे पहले जो आपके मंथली एमोल्यूमेंट्स की बात की जा रही है that is pay plus DA मिला के, सपोज करो मैं उसको for the purpose of calculation आसान रहेगा, मैं उसको मान लेता हूँ कि वो एक लाख रुपए है। ठीक है, बेसिक पे प्लस डीए मिला के एक लाख रुपए किसी व्यक्ति का, ठीक है, दैट इज मंथली है ये, ठीक है, this is monthly, monthly emoluments की मैं बात कर रहा हूँ, एक लाख रुपए बेसिक पे और डीए मिला के। ठीक, अब इसका वन टेंथ निकाल लो पहले तो, that will be how much, इसका वन टेंथ आप करोगे तो दिस विल बी टेन थाउजेंड। अब ये समझो आप, Calculated every six months of the service, यानी कि ये छः महीने का हिसाब है, ठीक है, ये मिलेगा इतना छः महीने के हिसाब से, ठीक है, ये मिलेगा इतना छः महीने के हिसाब से। हालांकि ये कैलकुलेट वन मंथ के हिसाब से किया गया है, बट ये मिलेगा छः महीने के हिसाब से। तो अब आप ये मान के चलो कि किसी आदमी ने अगर पच्चीस साल की सर्विस की है, twenty five years of service, अगर किसी पर्सन ने twenty five years of service की है, ठीक है, अगर मान लो किसी ने पच्चीस साल की सर्विस की है, तो पच्चीस साल की सर्विस का मतलब है पच्चीस तो पूरे साल हो गए कंप्लीट, हर साल में बारह महीने, तो उसके हिसाब से इसमें छः महीने कितने होंगे, क्योंकि ये हर छः महीने के हिसाब से कैलकुलेट होगा, तो छः महीने कितने हो जाएंगे इसमें, हर एक साल में दो छः महीने होते हैं, तो हो जाएंगे टोटल फिफ्टी, फिफ्टी सिक्स मंथ्स, ठीक है, फिफ्टी सिक्स मंथ्स, क्लियर। और एक छः महीने का मैंने आपको बताया कि इस व्यक्ति के हिसाब से जिसकी एक लाख रुपए डीए और बेसिक पे मिला के बन रही है, उसके वन टेंथ का छः महीने के हिसाब से दस हज़ार रुपये है, एक छः महीने के हिसाब से, और उसको कितने छः महीने के हिसाब से मिलने हैं, पचास, क्योंकि उसकी पच्चीस साल की सर्विस है। तो आप उस हिसाब से कैलकुलेट कर लीजिए, फिफ्टी इंटू टेन थाउजेंड, ठीक है, तो fifty into ten thousand will be five lakh. तो यानी कि उस आदमी को जो है वो पाँच लाख रुपए लमसम पेमेंट मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर जो ये लमसम पेमेंट दिया गया है वो इस हिसाब से कैलकुलेट होगा कि he will get five lakh rupees as a lump sum payment, ठीक है। आई होप क्लियर है बात। अब किसी ने ये शायद कमेंट में पूछा था और हो सकता है कि बाकी लोगों को क्लियर हुआ हो या नहीं भी हुआ, बाकी किसी ने पूछा नहीं, बट मुझे ये ध्यान आया अभी तो मैंने आपको यहाँ पर बता दिया, ठीक है। ये एक लाख रुपए बेसिक है, मतलब बेसिक प्लस डीए मिला के उसका वन टेंथ करोगे तो दस हज़ार हो गया। अब वो दस हज़ार जो है वो एक छः महीने के हिसाब से है, और पच्चीस साल की अगर किसी ने सर्विस की है तो उसके उसमें फिफ्टी सिक्स मंथ्स हो गए, तो फिफ्टी से आप उसको मल्टीप्लाई कर लीजिए तो पाँच लाख रुपए हो गए। अब उस हिसाब से अगर किसी की ये वाला पार्ट ज़्यादा है या किसी के जो सर्विस ईयर हैं अगर वो ज़्यादा है, तीस साल पैंतीस साल, तो उस केस में फिर ये बढ़ जाएगा, ठीक है, बट अदरवाइज सिचुएशन यही है। क्लियर हो गई बात, समझ गए? ठीक है, चलो। और बाकी हमारे आईना सीरीज़ के जो कोर्सेज़ हैं वो मंथली, थ्री मंथ, सिक्स मंथ्स के सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं। अगर आप इनमें से किसी कोर्स में एनरोल करना चाहें तो वो भी आप कर सकते हैं, ठीक है। और लास्ट ईयर के लिए आपको हम एक चीज़ दे रहे हैं, दैट इज़ ये बारह महीने की कंपाइल्ड PDF जुलाई 2023 से लेकर जून 2024 के बीच में। अगर आप इसमें एनरोल करना चाहते हैं तो ओनली एट फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आपको ये मिल जाएगी। ठीक है, सारे के सारे कोर्सेज और ऐप्स हमारे वेबसाइट और ऐप पर लिस्टेड हैं, जिसमें भी आप चाहें एनरोल कर सकते हैं। ठीक है, और अगर कहीं कोई लिंक नहीं मिलता है तो ये व्हाट्सएप नंबर यहाँ पर जो दिया गया है इस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। और जाने से पहले एक बार फिर से मैं आपको बता दूं कि सी सेट का जो हमारी लाइव क्लासेज हैं ये सात सितंबर से शुरू होने वाली हैं। ओनली एट ट्रिपल नाइन आपको ये क्लासेस प्रोवाइड की जा रही हैं। तो इसके लिए आप हमारा जो लिंक दिया हुआ है नीचे एक डिस्क्रिप्शन में, उस पर जाके इसकी बाकी डिटेल्स चेकआउट कर सकते हैं और वहीं से अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो एनरोल भी कर सकते हैं। लेकिन ध्यान ये रखिएगा कि सिर्फ पचास बच्चों को ही एक बैच में लिया जाएगा, तो इसलिए जल्द से जल्द आप लोग इसमें एनरोल कर लें अगर इंटरेस्टेड है तो। ठीक है, चलिए। और बाकी सपोर्ट अगर आप, मैं रिक्वेस्ट आपसे कर रहा हूँ, लेकिन आप लोग मेरी बात को समझ नहीं रहे हैं, सिंसियर इस बात को आप सिंसियरली ले नहीं रहे हैं, कोई बात नहीं, बट फिर भी मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज़ जितना हो सके अपनी तरफ से कंट्रीब्यूट करने की कोशिश करें। ठीक है, क्योंकि अदरवाइज़ ये चीज़ें यूट्यूब पर नहीं चल पाएंगी, ये मैं आपको बड़े फ्रेंकली बता रहा हूँ। फिर जिस दिन यूट्यूब से चीज़ें हटती हैं उस दिन आप कहते हैं कि सर यूट्यूब पर आइए, यूट्यूब पर आइए, यूट्यूब पर आइए, बट जब मैं आपको अपनी मजबूरी बताता हूँ तो कोई नहीं सुनता। ठीक है, चलो, तो अगर आपको आज का सेशन पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपके जो भी डाउट्स हैं, जो क्वेरीज़ हैं वो आप कमेंट कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स वगैरह से भी करवाएं। बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको ऑन टाइम मिल सकें, और साथ ही साथ अपना प्यार, अपना सहयोग हमारे साथ बनाए रखें। Highlighted Articles आपको करंट अफेयर्स OOkul Telegram चैनल पर मिलते हैं, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो इसको आप ज्वाइन करें। करंट अफेयर्स OOkul सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं, या इस क्यूआर कोड को स्कैन करके भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, चलिए, तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, बाकी कल को फिर से मिलेंगे इंडियन एक्सप्रेस न्यूज़ एनालिसिस की आईना सीरीज़ के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत बहुत ध्यान रखें। Please do take care of yourself. Thank you, have a nice day, bye bye.